नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल GEETA RASOI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कुछ बात करेंगे कोरोना वायरस से जुड़े हुए मदर और बच्चे के लिए उनसे जुड़े हुए कुछ प्रश्नों के बारे में। इस कोरोना वायरस के बारे में आप सभी को जानकारी तो हो ही गई। कोरोना वायरस से जुड़े हुए पेरेंट्सों का बहुत से हमारे कमेंट आए हुए हैं उन लोगों के, तो आज मैं उन्हीं के प्रश्नों का उत्तर दूंगी। अगर हमारे छोटे बच्चे को खांसी, जुकाम और डायरिया जैसे लक्षण और फीवर आना ये हो रहा है, तो क्या हमको लूज मोशन होना, तो क्या हमको अपने बच्चे का कोरोना टेस्ट करवाना चाहिए? मैंने बहुत सारे पेरेंट्सों को ऐसे देखा है कि जो बच्चे को ये लक्षण हैं तो बच्चे को लेकर के पेरेंट्स जाते हैं डॉक्टर के पास और डॉक्टर उनको कोविड की जांच बच्चे को लिखते हैं, तो वो डर के मारे बच्चे की कोविड जांच नहीं कराते हैं। तो प्लीज़ हमारा तो यही कहना है कि अगर आपके बच्चे को डॉक्टर ने बोला है तो आप कोरोना टेस्ट ज़रूर ही कराएं। कुछ जो हमारे पेरेंट्स हैं वो बच्चों को लेकर के अभी भी मार्केट जा रहे हैं, तो मैं समझ नहीं पा रही हूँ कि वो बच्चे को लेकर इस समय क्यों मार्केट जा रहे हैं। तो प्लीज़ मेरा यही कहना है कि आप अपने साथ अपने बच्चे की ज़िंदगी को ख़तरे में मत डालिए और अगर आपको कुछ ज़रूरत नहीं है, कोई भी ऐसी काम चल जाता है और इतनी ज़रूरत चीज़ नहीं है, तो आप भी अपने घर से प्लीज़ मत निकलिए। कुछ मदर्स का कहना है कि हमारा बच्चा जो है, हमारा बच्चा हमारा खुद का स्तनपान कर रहा है, तो क्या कोविड वैक्सीन लगवाना ज़रूरी है? कुछ मदर्स को ये डर है, सभी को डर लगता है कि अगर हम वैक्सीन लगवा लेंगे तो हमारे बच्चे को तो कोई परेशानी नहीं होगी या मुझे कोई परेशानी नहीं होगी। तो मेरा सभी पेरेंट्सों से यही कहना है कि आप वैक्सीन की, आप वैक्सीन, कोविड वैक्सीन को ज़रूर से ज़रूर लगवाएं, बिल्कुल डरें मत, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है और वैक्सीन लगवाने से कोई ख़तरा नहीं आएगा। और अगर आपका बच्चा आपका स्तनपान करता है तो आपके वैक्सीन लगवाने से बच्चे को कोई भी खतरा नहीं होगा। और कुछ मदर्स जो प्रेग्नेंट हैं उनका भी कमेंट आया है हमारे पास कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, दो महीने किसी को हुआ है, किसी को चार महीने, किसी को पूरा टाइम चल रहा है, तो क्या मैं वैक्सीन लगवा सकती हूँ? तो प्लीज़ हमारा कहना यही है कि अपने डॉक्टर, जिस डॉक्टर से आपका इलाज चल रहा हो उसी डॉक्टर को आप बताइए और उनसे जानकारी लीजिए, वही डॉक्टर आपको बताएंगे कि आपको वैक्सीन लगनी है या नहीं लगनी। और बहुत सारे पेरेंट्सों का ये कमेंट आया हुआ है कि हम अपने बच्चे की इम्यूनिटी को कैसे बढ़ाएं। तो पेरेंट्स जो मार्केट में पैकेट फूड आते हैं उनको बच्चों को आप मत खिलाइए, बाहर की कोई भी चीज़ बच्चों को मत दीजिए।
जो चीज़ दीजिए वो घर का, अपने हाथों का बनाया हुआ, हाथ अच्छे से साफ़ करके और धुल करके साबुन से अच्छे से बना करके साफ़ सुथरे बर्तन में बना करके अपने बच्चे को घर का बनाया हुआ ही खिलाइए। बाहर से ख़रीद करके आप फ्रूट वगैरह ज़रूर बच्चे को खिला सकते हैं, लेकिन जो बाहर पैकेटों में सामान आ रहा है बच्चों के लिए, वो आप बिल्कुल भी प्लीज़ प्लीज़ मत खरीद के खिलाइए और घर का ही बना बच्चों को खिलाइए। जो आपका बच्चा पसंद करता हो, दलिया है, दाल है, चावल है, अगर बच्चा सब खाने वाला है तो उसको सारी चीज़ें जो मतलब खाई जाती हैं, वो सारी चीज़ें आप घर में बना करके बच्चे को दीजिए, जो बच्चे को पसंद हो। जैसे हलवा है, रवे का हलवा है, खीर है, ये और बहुत सी चीज़ें पसंद है सर। बच्चों को हरी सब्जियां हैं, दालें हैं, जितनी आप बनाते हैं, जैसे आप खाते हैं उसी तरीके से आप अपने बच्चों को खिलाइए। साफ़ सुथरा बच्चों के भी हाथ और बच्चे का शरीर साफ़ सुथरा, बच्चे के कपड़े साफ़ सुथरे होने चाहिए। डेली आपको दिन में दो टाइम बदलिए कपड़े बच्चों के और बच्चों को दोनों टाइम साफ़ सुथरा करिए। और अगर प्लीज़ आपके घर में किसी को खांसी, जुकाम और फीवर ईवर आ रहा है तो आप बच्चे को बिल्कुल उनसे दूर ही रखिएगा और आप भी प्लीज़ दूर रहिए बच्चे से। बच्चे को उनके पास बिल्कुल भी बच्चा पहुंच ना पाए उस रूम में। और प्लीज़ बच्चे को ज़्यादा रोने ना दें, ज़्यादा उसको चिड़चिड़ापन जो होता है बच्चे को वो ना करने दें। उसको टाइम से उसका सारा भोजन जो बच्चा खाता है वो सब करिए और बच्चे को अपना खुद का मदर मतलब टाइम दें कि बच्चे के साथ खुद खेलें रूम में और बच्चे को जो अच्छा लगता हो देखना सुनना वो बच्चों को दिखाएं और बच्चों को थोड़ा सा पढ़ाएं। कुछ मतलब अच्छा ऐसा करें कि बच्चे का जो मन है अंदर रहते रहते तो बच्चे का भी मन ऊब जाता है, इसलिए मदर को बच्चे पर टाइम थोड़ा देना पड़ेगा। तो आप ऐसे ही बच्चे की और अपने परिवार की देखभाल करें और आप अपनी खुद देखभाल करें अच्छे से। और आपके जो कमेंट हो हमारे कमेंट बॉक्स में डालिए। और अभी तक अगर आपको आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक लाइक ज़रूर से ज़रूर करिए और दूसरों के साथ शेयर करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।